ओके, वेलकम स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका इस ऑर्गेनिक की क्लास में। आई होप आप रिवीजन कर रहे होंगे जो थ्योरी हमारी कॉपी में आ चुकी है, और अब आपको समझ में आ रहा होगा चैप्टर बड़ा इंटरेस्टिंग है, बहुत मज़ेदार है और काफ़ी कुछ समझने के लिए है। यहाँ पर लॉजिकली कनेक्ट कर सकते हैं, देख सकते हैं, सीख सकते हैं, समझ सकते हैं। जो हमने पहले कैटायन का बनना, रीअरेंजमेंट करना, कॉम्बिनेशन, एलिमिनेशन, आज वही सारी चीज़ें हैं हमारे सामने, उन्हीं को हम एक कंबाइंड फॉर्म में कर रहे हैं। चाहे वो डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल हो, पिनाकोल टू पिनाकोलोन हो, डायजोटाइजेशन हो, या फिर उसके बाद हम बात करें मार्कोनिकॉफ एडिशन हो, एच एक्स हो, एडिशन हो, या केसीपी टीसीपी, जैसा कि हमने पिछली क्लास में पढ़ा था। तो पिछली क्लास का टॉपिक बड़ा इंटरेस्टिंग था, ठीक है, तो उस टॉपिक पर करेंगे बात, पिछले क्लास के टॉपिक पर करेंगे बात, क्योंकि उस पर हमने किया था केवल एक क्वेश्चन, आज हम करेंगे और भी क्वेश्चन, ठीक है। तो चलिए चलिए एक बार जल्दी स्पीड में हम करेंगे रिवीजन। केसीपी फुल फॉर्म याद है? बोलो फुल फॉर्म बोलो, केसीपी का फुल फॉर्म क्या था बोल दो। हाँ आप ही से पूछ रहा हूं, हेलो, हाँ पीछे मत देखो, बोलो क्या है केसीपी का फुल फॉर्म क्या था? काइनेटिकली कंट्रोल्ड प्रोडक्ट, सही है। और काइनेटिकली कंट्रोल्ड प्रोडक्ट का क्या मतलब था बोलो? हैं, product which is quickly formed, जो जल्दी बने, प्रोडक्ट जो जल्दी बन सकती है, क्लियर। अच्छा, बाकी चीजों से लेना देना नहीं है इसका, केवल एक्टिवेशन एनर्जी बैरियर से लेना देना है। बैरियर कम होना चाहिए ताकि प्रोडक्ट खटाक से जल्दी से बन जाए। और एक था टीसीपी, बोलो जरा टीसीपी का नाम बताइए, टीसीपी का फुल फॉर्म क्या था और इसका क्या मतलब था? थर्मोडायनेमिकली कंट्रोल्ड प्रोडक्ट। थर्मोडायनेमिक्स का मतलब हम डेल्टा जी फ्री एनर्जी में डील कर रहे हैं, मतलब यहां पर मोस्ट स्टेबल प्रोडक्ट का जो कॉन्सेप्ट था, थर्मोडायनेमिकली कंट्रोल्ड प्रोडक्ट मतलब मोस्ट स्टेबल प्रोडक्ट। अब केसीपी कह रहा है प्रोडक्ट जल्दी बननी चाहिए, टीसीपी कह रहा है मोस्ट स्टेबल बननी चाहिए, तो मेरे भाई इन दोनों में कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं है, इसलिए केसीपी एंड टीसीपी मे और मे not be same. ये आपकी कॉपी में लिखा हुआ है नोट में दैट केसीपी और टीसीपी प्रोडक्ट मे और मे not be same, पिछली क्लास में हमने पढ़ा था। और बहुत सारी चीजें हमने पढ़ी थी, जैसा कि लो टेम्परेचर पर रिएक्शन इरिवर्सिबल नेचर रखता है, बिल्कुल सही है। हाई टेम्परेचर पर रिएक्शन का नेचर रिवर्सिबल हो जाता है, क्योंकि मोस्ट ऑफ द रिएक्शन में जब टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो कोई एक पर्टिकुलर टाइप की बॉन्ड डिसोसिएट हो जाती है उस टेम्परेचर पे, एंड रिवर्सिबिलिटी देखने को हमें मिल जाती है।
केसीपी टीसीपी पे चर्चा करते हुए आगे बढ़े और हमने लिखा था कि लो टेम्परेचर पर, टेम्परेचर जब कम था, लो टेम्परेचर था, उस समय रिएक्शन इरिवर्सिबल होती है, तो वही प्रोडक्ट ज्यादा बनेगी जो आसानी से बन सकती है, मतलब केसीपी प्रोडक्ट मेजर बनेगा। केसीपी क्या था? जो जल्दी आसानी से बन सकता है। तो याद रखना लो टेम्परेचर पे केसीपी प्रोडक्ट आसानी से बनेगा। हायर टेम्परेचर पे मैंने बोला था रिएक्शन रिवर्सिबल नेचर ले लेता है, और रिवर्सिबल रिएक्शन का एक सिंपल फंडा है बॉस, अगर रिएक्शन रिवर्सिबल है तो मोस्ट स्टेबल प्रोडक्ट ही मेजर आएगा, इसमें कोई दो राय नहीं है, कोई ऐसी चीज नहीं है कि आप परेशान हो, ठीक है। तो हमने केसीपी टीसीपी पे कर ली बात। अब आपका ये एक सवाल हो सकता है कि सर अगर कोई टेम्परेचर ना दिया जाए तो हम क्या करेंगे? ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट था, सबसे लास्ट पॉइंट मैंने ये लिखाया था, <coughs> एक्सक्यूज मी, सबसे लास्ट पॉइंट मैंने ये लिखाया था कि अगर कोई भी टेम्परेचर कंडीशन नहीं दी गई तो आप टीसीपी प्रोडक्ट मेजर देंगे। टीसीपी प्रोडक्ट मतलब मोस्ट स्टेबल प्रोडक्ट को मेजर बताएँगे। नाउ आ, आगे बढ़ेंगे, एक और पॉइंट लिखेंगे, और फिर अगर आपको याद हो तो ट्वेंटियथ के बाद भी मैंने क्वेश्चन दिए थे 21, 22, 23, 24, 25 एंड सो ऑन, फिर हम उन क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, ठीक है। सो एक पॉइंट जो है नोट का, उसे समझें। नोट का एक पॉइंट है, ध्यान से सुनेंगे। यूजुअली ये आपने जो पिछला नोट लिखा था उसमें ऐड कर लेंगे। Usually one two product is KCP, product is KCP. अब आप कहोगे ये वन टू का क्या कॉन्सेप्ट है? मेरे भाई वन टू का मतलब ये है कि अगर आपने उस बॉन्ड को जो सबसे पहले पोलराइज होगी, उस बॉन्ड को जो सबसे पहले पोलराइज होगी ढूंढ लिया है, तो उसी बॉन्ड को हम वन टू नंबर देंगे, ठीक है। वन टू का मतलब मैं क्लियर करा रहा हूं, वन टू बॉन्ड मींस, ठीक है, first polarised bond, first polarised bond. आओ बच्चों तुम्हें बताएँ। आ, इसी के साथ अब हमें अगर केसीपी टीसीपी देखना है तो it's a very easy. One two product को केसीपी टिका दो और जितनी भी प्रोडक्ट बनी है। अच्छा एक और बात सुनना, कई बच्चे ऐसे विचलित हो जाते हैं, एक रिएक्शन में तीन प्रोडक्ट बन गई, एक आ गया केसीपी, एक आ गया टीसीपी, तो अब वो परेशान है कि वो जो तीसरी प्रोडक्ट है उसका क्या नाम रखें। अरे क्यों पड़े हो उसके नाम रखने के चक्कर में यार, वो एक माइनर प्रोडक्ट है, रहने दीजिए, उसके चक्कर में मत पड़िए, अपने को केवल केसीपी टीसीपी से मतलब रखना है। आइए आइए मैं आपको क्वेश्चंस कराता हूं, कुछ प्रश्न जो आपको दिए गए हैं, ऑलरेडी दिए गए हैं, उन प्रश्न को हम करने जा रहे हैं। चलिए ट्वेंटी वन क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, ये आपको दिया हुआ है, याद रखें आपकी कॉपी में ऑलरेडी दिया हुआ है। ट्वेंटियथ क्वेश्चन मैंने आपको दिया था और मैंने वो ट्वेंटियथ क्वेश्चन पे बोला था कि आप एक पेज का गैप छोड़ेंगे। अब वो एक पेज का गैप आपने छोड़ दिया, उसके बाद वो उस एक पेज में हमें क्या लिखना था, जो पिछली क्लास में हमने पढ़ा था वो लिखना था, और उसके आगे जो क्वेश्चंस हैं उनका होमवर्क मैं आपको बता रहा हूं। जैसे देखिए 21 जो क्वेश्चन है, 21 क्वेश्चन मेरे भाई ये है। अब देखें ए डबल ये डबल, और इस पर हमें डालना है H B R one equivalent. Clear? तो हम 21 के बाद 22 भी लिख लेते हैं। 22 है, ये देखिए इस पर कर लेंगे। और 23, ठीक है, 23 सेम टाइप का क्वेश्चन है, ये कर लेंगे। आइए इन्हें सॉल्व करते हैं, same method same technique, so no issue with that. चलिए मैकेनिज्म, पहले हम इसे मैकेनिज्म सॉल्व करेंगे। आइए देखिए यहाँ दो बॉन्ड है और आप अगर बुद्धि लगाएं तो इन्हीं दो में से कोई बॉन्ड एक घूमेगी। तो मेरे भाई सबसे पहले H plus अटैक करेगा। तो आप देखिए इस बॉन्ड का रफ वर्क कर सकते हैं, आप रफ वर्क कर सकते हैं ये पता करने के लिए कि कौन सी बॉन्ड पहले घूमेगी। तो मेरे भाई मेरे ख्याल से बिल्कुल भी टेंशन मत लो, अगर आप रफ वर्क कर रहे हैं तो एक तो ये कर लो, ये प्लस ये डबल, देख लो देख लो ये बनेगा। आ, दूसरा क्या कर सकते हैं, ये कर सकते हैं। देखिए मैं ऐसे दो केस ले रहा हूं जिसमें कैटायन रेजोनेंस वाला बन रहा है। कैटायन देखो दो एल्कीन को घुमाने के चार तरीके हो सकते हैं, इसे आजू बाजू, इससे आजू बाजू, लेकिन दो में ही रेजोनेंस होगा और बाकी में रेजोनेंस नहीं होगा। तो जैसे अगर आप देखें ये बॉन्ड ऐसे घूमी होती तो प्लस यहां आता, ये देखिए, तो ये प्लस इस डबल से रेजोनेंस करेगा। दूसरा तरीका, ये ऐसे घुमा होता तो प्लस यहां आता, ये रेजोनेंस करेगा। That's fine, these are the two cases. अब अगर आप कहोगे ये ऐसे घुमाए, अरे भाई तो क्या बकवास है, देखो ये तो रेजोनेंस ही नहीं करेगा। अगर मैं इस बॉन्ड को ऐसे घुमाता हूं तो रेजोनेंस ही नहीं करेगा। तो मेरे भाई ये वाले केसेस लेना बेकार है क्योंकि वहां स्टेबल कैटायन बनेगा ही नहीं। फर्स्ट बॉन्ड कौन सी पोलराइज होगी, इसे देखने का तरीका मैंने पिछली क्लास में आपको बताया था और वापस मैं अभी आपको बता रहा हूं कि इस केस में अगर आप देखें तो आप रफ में जाके एक एक करके बॉन्ड को घुमाएं, ऐसा प्रयास करें कि मोस्ट स्टेबल कैटायन मिले। और अगर आप ऐसा प्रयास करते हैं तो आप देखें ये प्लस रेजोनेंस कर रहा है और साथ में दो अल्फा एच, इधर देखें ये दो अल्फा एच और ये रेजोनेंस कर रहा है और साथ में तीन अल्फा एच है। तो मेरे ख्याल से this is the best choice, वो वाली चॉइस बेस्ट है और वो चॉइस इस बॉन्ड को घुमाने से आई है। तो मेरे भाई ये बॉन्ड मेरी 1 2 3 4, ये बॉन्ड मेरी 1 2 हो गई, ये बॉन्ड मेरी क्या हो गई, बोलो बोलो, ये बॉन्ड 1 2 हो गई, 1 2 बॉन्ड। चलो आओ अब हम रिएक्शन करते हैं। बॉन्ड घूमेगी, हमें पता चल गया ऐसे 1 पर माइनस आएगा, एच लग गया। देखो ये कैटायन, क्लियर? अगर आप इस केटायन का आरएस भी बनाएँगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा, क्योंकि बिल्कुल सेम केटायन दिखेगा आपको, बिल्कुल सेम केटायन दिखेगा। अगर आप इसका हाइब्रिड बनाना चाहते हैं तो बनाइए, कोई मना नहीं करेगा आपको। यहाँ भी हाफ चार्ज होगा और यहाँ भी हाफ चार्ज होगा, क्योंकि ये सिमेट्रिकल है, बिल्कुल सिमेट्रिकल है। तो ये एक कार्बोकेटायन बना है जिसमें दो साइड पर प्लस चार्ज है, आप याद रखें, हम पहले भी कर चुके हैं। अब मेरे भाई मजेदार चीज क्या है कि चाहे आपका बी आर इधर अटैक करे या इधर अटैक करे, डिजाइन सेम बननी है, डिजाइन सेम बननी है। तो आप ये देख लो, ये आंसर आया, और इस केस में यही आंसर वन टू है, यही आंसर वन फोर है, यही आंसर केसीपी है, यही आंसर टीसीपी है, सब यही है, सब यही है। अरे जब एक ही आंसर है दोस्त, देखो एक्चुअली क्या है, ये प्लस यहाँ आ रहा है तो डबल वहाँ जा रहा है, बात सेम आ रही है, तो इस केस में one two one four KCP TCP सब कुछ same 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 same. बेटा ये रफ वर्क है, ये रफ वर्क है टू फाइंड आउट कि कौन सी बॉन्ड सबसे जल्दी पोलराइज होगी। आओ बच्चों मुझे बताओ, चलो चलो इस प्रश्न को करके खुशियाँ मनाते हैं। क्लियर? यहाँ पर हम इसकी मैकेनिज्म करेंगे। तो पहला काम वही कि हम पता करें ये आजू वाली किधर घूमेगी और बाजू वाली किधर घूमेगी, जिनमें से कौन सी बॉन्ड पहले पोलराइज होगी। तो आजू वाली और बाजू वाली को अगर हम समझना चाहते हैं तो एक बार देखो आजू वाली ऐसे घुमा लो, अगर तुमने आजू वाली बॉन्ड को ऐसे घुमाया तो बताओ ये केटायन मिलेगा आपको। देख लो, सारे देख लो, शर्माना नहीं है, देख लो देख लो, ये देखो। और अगर मैंने इस बॉन्ड को ऐसे घुमाया तो मेरे भाई ये केटायन मिलेगा, ये देख लो। अब आप ये फिर से रिवाइव, मैं रिपीट कर रहा हूँ, दो डबल बॉन्ड को पोलराइज करने के चार तरीके होते हैं, लेकिन out of those four methods केवल दो ही मेथड है जिसमें केटायन रेजोनेंस कर रहा होगा। अरे खुद देखो ना यार, यहाँ बड़ा बड़ा बना देता हूँ। चलो ये क्वेश्चन, अगर ये बॉन्ड तुमने ऐसे घुमाई तो यहाँ माइनस यहाँ प्लस, तो ये प्लस रेजोनेंस तो कर ही नहीं रहा है, तो ये चेक करना बेकार है, ये चेक ही मत करो, मत करो चेक। ओके, तो यार ये दो केटायन बन गए, आप बड़े आराम से देख सकते हैं out of these two cation ये रेजोनेंस भी कर रहा है और इसके सिक्स अल्फा एच है, ये रेजोनेंस कर रहा है और इसके तीन अल्फा एच है। तो मेरे भाई ये सही हो गया, ये गलत हो गया, ठीक है। तो हमें पता चल गया है कि ये बॉन्ड पहले घूमेगी, तो वन टू थ्री फोर हमने इसे दे दिया। चलो आओ चालू करते हैं, क्वेश्चन चालू करते हैं। आ, मैं इसे रिवर्ट करके भी लिख सकता हूं, तो बिल्कुल टेंशन मत लेना। आ, ये बॉन्ड इधर गई, ये एच प्लस, क्लियर। तो बनने वाली चीज को देखो, ये केटायन और ये रेजोनेंस भी करेगा, ये कैटायन है, ठीक है। इसका हाइब्रिड आप चाहें तो बना लें, कोई दिक्कत नहीं, आप बना लीजिएगा। और अब इस पे बी आर माइनस अटैक करेगा, इस पे बी आर माइनस अटैक करेगा, बी आर माइनस और ये बी आर माइनस, ये टू पोजीशन है। तो अगर मैं यहाँ आंसर बनाऊँगा तो आपको आंसर ये मिलेगा, क्लियर। और यहाँ अगर मैं प्रोडक्ट बनाऊँगा तो आंसर ये मिलेगा। तो जो चीज हमें पता है दोस्त वो मैं यहाँ लिखता हूं। पहली बात, ये वन टू प्रोडक्ट है, ये वन फोर प्रोडक्ट है, सारे लोग देखो ये वन टू है, क्लियर। हम स्टेबिलिटी चेक कर सकते हैं, पहले स्टेबिलिटी चेक कर लो। यहाँ अल्फा एच जीरो है, इस एल्कीन का अल्फा एच नहीं है, जबकि यहाँ इसके तीन तीन छह दो आठ अल्फा एच है, इसके आ-, आठ अल्फा एच है। तो ये ज्यादा स्टेबल है, ये स्टेबल है, और ये क्या है, ये लेस स्टेबल है, ये लेस स्टेबल है। क्या आपके भेजे में घुस गया कि ये टीसीपी है? ये टीसीपी है क्योंकि ये ज्यादा स्टेबल है, देख लो ये ज्यादा स्टेबल है, ठीक है। और ये वन टू है, one two, because of one two, one two हमने इसे क्या बोला, केसीपी, ये केसीपी हो गया भाई साहब। अगर यहां मेजर पूछा जाए, मेजर, तो कोई टेम्परेचर ना देने की वजह से, कोई टेम्परेचर ना देने की वजह से हम इसे मेजर बोलेंगे। टीसीपी को if no condition is given, हम टीसीपी प्रोडक्ट को मेजर प्रोडक्ट मानते हैं, ठीक है। देखिए इसे जरा, दस सेकेंड है आपके पास, कर लिया आपने, बड़ा अच्छा क्वेश्चन था, देख लें आप, फिर से देख लें। दो बॉन्ड हो सकती है कंजुगेशन में, तीन हो सकती है, चार हो सकती है, कितनी भी हो सकती है। First you have to find out कि कौन सी बॉन्ड पोलराइज होगी। अच्छा, ऐसा क्यों करना पड़ रहा है, ऐसा क्यों करना पड़ रहा है कि हम पहले देख रहे हैं कि कौन सी बॉन्ड पोलराइज होगी? क्योंकि मेरे भाई ये एक रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है, ये एक रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है। इसका एक बहुत फुल प्रूफ और फुल टेक्निकल मेथड जो है वो ये है, अगर आपकी निगाहें, अगर आपकी निगाहें इसे ये देख पाएं कि इसका हाइब्रिड क्या है, ये देखना ये सबसे फुल प्रूफ टेक्निकल मेथड है। अगर आप ये देख सकते हैं कि इस कंपाउंड का हाइब्रिड क्या होगा, तो अगर आप इस कंपाउंड का हाइब्रिड महसूस कर सकते हैं तो आपको दिख जाएगा कि किस कार्बन पे माइनस चार्ज ज्यादा है। ये एक दूसरा तरीका है, मुझे ये तरीका जो है थोड़ा इजी नहीं है, इसलिए पहले मैंने इजी वाला तरीका बताया।
अब इजी क्यों नहीं है? तुम्हें जीओसी पूरा याद नहीं होगा तो इजी नहीं है, अगर जीओसी याद है तो हलवा लगेगा आपको। देखो मैं क्या बोल रहा हूं, look at this compound, it's a one of the resonating structure of a compound. एक कंपाउंड का रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है। अब अगर आप इस कंपाउंड के हाइब्रिड के बारे में आंख बंद करके सोचें, हाइब्रिड के बारे में, तो आपको सर्टेनली इस कार्बन पर माइनस दिखेगा ही दिखेगा, क्योंकि रेजोनेंस भी हो रहा है और सी एस थ्री से हाइपर कंजुगेशन भी हो रहा है। तो मेरे भाई इलेक्ट्रॉन सप्लाई हो रहा है। और अगर आपको इस कार्बन पे माइनस दिख रहा है हाइब्रिड में, हाइब्रिड में दिख रहा है, तो साफ-साफ समझ में आ रहा है ना कि H plus इसी कार्बन पे अटैक करेगा। समझो मामले को। एक तो ये है कि technical and logical concept, technical and logical concept के हिसाब से हमने ये कर दिया, यहां पर H attack करेगा, और अगर यहां नहीं अटैक कर रहा है, भाई साहब देखो जहां भी हाइब्रिड क्या होता है, वास्तविकता कंपाउंड की असलियत, हाइब्रिड वो होता है जो ओरिजिनली मॉलिक्यूल को होना चाहिए। तो अगर आपकी निगाहें, आपका दिमाग, आपका मन ओरिजिनली कंपाउंड को देख पा रहा है, महसूस कर, खटाक से बताइए उधर एच जाएगा। समझ में आया कि नहीं? तो ये एक अलग तरीका। और ये अगर आपको थोड़ा सा कंफर्टेबल नहीं लग रहा है, ये मेथड जिंदाबाद, ए बॉन्ड को आजू घुमाया, एक बार बॉन्ड को बाजू घुमाया और चेक कर लिया कैटायन सबसे स्टेबल कहाँ है, और कैटायन जहां स्टेबल है उससे लेके आगे बढ़ गए। ठीक है, तो मेरे भाई ट्वेंटी थर्ड वाला तो यहाँ नहीं हुआ, ट्वेंटी थर्ड अभी मैं ये हटा देता हूं, फिर ट्वेंटी थर्ड करेंगे। ठीक है, ट्वेंटी थर्ड करेंगे, ट्वेंटी थर्ड आ जाओ। ट्वेंटी थर्ड जो क्वेश्चन है, आ, ये है आपका double double, okay. Twenty fourth में है benzene double double. Twenty fifth, twenty fifth क्या है, हम्म, ट्वेंटी फिफ्थ है ऐसा है कुछ डबल बॉन्ड ये, if I am not wrong, हाँ ट्वेंटी फाइव यही है। आओ करते हैं, एक एक करके करते हैं, कैसे सॉल्व करते हैं। इसमें बॉन्ड पता कर लो। अगर आप फिर से रफ सेगमेंट में जाएं, रफ वर्क है ये, टू फाइंड आउट बॉन्ड किधर घूमनी चाहिए, तो एक तो भाई साहब आपको ये मिलेगा, देखिए ये प्लस मिलेगा जब ये बॉन्ड मैं ऐसे घुमाऊंगा, ठीक है। और दूसरा जब ये बॉन्ड मैं ऊपर की तरफ घुमा दूं तो आपको ये मिलेगा। मेरे भाई अंधा आदमी बता दे कि कौन सा केटायन ज्यादा स्टेबल है। हैं, आप तो आंख वाले हैं, बता दीजिए कौन सा ज्यादा स्टेबल है। मेरे ख्याल से ये बढ़िया है, रिजोनेंस के साथ दो अल्फा एच, ये बढ़िया है, ये गड़बड़ है। यहाँ रिजोनेंस के साथ एक ही अल्फा एच। तो मेरे भाई अपने को पता चल गया कि बॉन्ड ये वाली पहले घूमेगी, और अगर बॉन्ड ये वाली पहले घूमेगी तो ये हो गया आपका one two three four, one two three four. सबसे पहले अटैक करेगा एच प्लस, ये इधर, ये एच अटैक करेगा, वही कैटायन बनेगा मेरे भाई जो इतनी मेहनत करके आपने ढूंढा है, ठीक है। सुनना ध्यान से, समझना कान से। आ, आपको एक और कैटायन मिलेगा, एक और कैटायन मिलेगा, बहुत अच्छे अच्छे तरीके से देखेंगे, ठीक है। एक और कैटायन मिलेगा, ये देखिए ये प्लस और बी आर माइनस अब एक एक करके अटैक करेगा, एक बार यहां अटैक करेगा, एक बार यहां। तो अगर आप देख पा रहे हैं तो एक बार ये आंसर मिलेगा और एक बार बी आर यहां अटैक करेगा और एक बार ये आंसर मिलेगा, मिलेगा या नहीं। अब देखिए और समझिए इस बात को कि ये वन टू है, ये वन टू प्रोडक्ट है, वन टू प्रोडक्ट क्लियर, ये वन फोर प्रोडक्ट है, ध्यान से देखेंगे सारे लोग, ये वन फोर प्रोडक्ट है। तो ये केसीपी हो गया, और ये क्या है, ये केसीपी, ये क्या है बोलो। अगर आपने टीसीपी बोला तो मैं आपकी पिटाई करूंगा। ऐसा नहीं कि ये केसीपी है इसलिए वो टीसीपी होगा, no, KCP TCP directly connected थे ही नहीं। आपको देखना पड़ेगा दोनों में ज्यादा स्टेबल कौन है। आओ दोनों में ज्यादा स्टेबल चेक करें। इस एल्कीन के तीन दो पांच एक छह अल्फा एच, सिक्स अल्फा एच, इस एल्कीन के दो अल्फा एच। तो मेरे भाई यही एल्कीन ज्यादा स्टेबल है, देख लो यही एल्कीन ज्यादा स्टेबल है, और अगर ये ज्यादा स्टेबल है तो यही टीसीपी है। तो इस केस में केसीपी टीसीपी सब सेम है, सबका आंसर एक है मेरे भाई। इसके नाम देने के चक्कर में मत पड़ना, यही केसीपी है, यही टीसीपी है। तो मेरे भाई यही इसका आंसर हो गया, major answer, major answer, single answer यही हो गया। ऐसा बहुत जगह मिलेगा, जैसे ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर को मैं सॉल्व कर रहा हूं और मैं आपसे ये जानना चाहूंगा कि ट्वेंटी फोर में कौन सी बॉन्ड जल्दी घूमेगी, लेफ्ट वाली या राइट वाली। देखो या तो आपकी मन की निगाहें हाइब्रिड ढूंढ पा रही हो, या तो आप हाइब्रिड को देख पा रहे हो, समझ पा रहे हो, और अगर आप ये नहीं कर पा रहे हैं कोई बात नहीं, अपने पास और तरीके हैं। ये लो, ये देखो, एक बार ये घुमा दें, अगर मैंने ये घुमा दिया जनाब तो आपको मिलेगा ये कैटायन, देख लो ये कैटायन, और अगर मैंने ये घुमा दिया तो आपको मिलेगा ये कैटायन।
थोड़ा सा इधर कर लेते हैं, जगह की का सदुपयोग। अब आप अपनी बुद्धि लगाओगे, ये स्टेबल वो स्टेबल, मेरे भाई इससे ज्यादा कोई केटायन स्टेबल नहीं है, क्योंकि ये प्लस इस डबल से भी रेजोनेंस कर रहा है और इस बेंजीन से भी रेजोनेंस कर रहा है। This plus is in extended conjugation, ये प्लस इधर इधर सबके साथ, इसमें जबकि ये प्लस इस डबल से रेजोनेंस नहीं कर रहा है, केवल इधर से कर रहा है। तो आप समझ लें फिर से किनारे वाली बॉन्ड है सही चॉइस, किनारे वाली बॉन्ड है सही चॉइस। 1 2 3 4, ओके। आओ बच्चों तुम्हें बताएं, ये बॉन्ड घुमाओ, एच प्लस अटैक, बनने वाली चीज को मन की आंखों से देखें। अरे भाई ये केटायन बन गया, नो डाउट रेजोनेंस होगा और ये केटायन भी होगा। और अब आप खटाक से बी आर लगा दो कूद कर एकदम, एक बार बी आर इधर, एक बार बी आर इधर। तो जब एक बार बी आर आप इधर लगाएंगे तो ये बनेगा, और एक बार जब बी आर आप नीचे लगाएंगे तो ये आंसर बनेगा। लेकिन अगर आपकी मन की निगाहें या मन की आंखें ये देख पाई हैं कि ये 1 2 है, ये 1 4 है, बहुत अच्छे, ये 1 2 है तो ये केसीपी हो गया, क्लियर। अब अगर मैं आपसे पूछूं ज्यादा स्टेबल कौन सा है, एल्कीन ज्यादा स्टेबल कौन सी है, ऊपर वाली या नीचे वाली? जवाब दो, ऊपर वाली या नीचे वाली कौन सी ज्यादा स्टेबल? तो जवाब आपका आना चाहिए ऊपर वाली, क्योंकि ऊपर वाली डबल बॉन्ड रिंग के साथ कंजुगेटेड है। तो क्या आप ये समझ गए हैं कि यहां भी केसीपी डीसीपी सेम है, क्योंकि यही प्रोडक्ट स्टेबल आया, यही प्रोडक्ट स्टेबल आया, that's why KCP and TCP both are same, both are same same. Hello, okay, so ऐसा करते हैं कि एक और कर लेते हैं 25, हम्म, और फिर मैं मानता हूं कि क्वेश्चन आपको थोड़ा सा आइडिया लग गया है, तो बाकी क्वेश्चंस आप उसी तरीके से अटेम्प्ट करेंगे, ठीक है। तो 25 मैं डिस्कस कर देता हूं। 25, 25 बहुत मजेदार है यार, ये आप लोग बताओगे कि मैं पहले कौन सी बॉन्ड पोलराइज करूं। 25 मैंने आपको दे दिया है, 25 आप बताएंगे कि मैं सबसे पहले कौन सी बॉन्ड पोलराइज करूंगा। रफ वर्क करना है कर लो, क्लियर। देखो जरा, अगर मैं बाहर वाली बॉन्ड घुमाऊं, अगर मैं बाहर वाली बॉन्ड घुमाऊं, आप अगर देख पा रहे हैं तो देख लो, ये कैटायन बनेगा, ये कैटायन बनेगा, ठीक है। और अगर आप अंदर वाली बॉन्ड घुमा रहे हैं तो आप देख सकते हैं, तो देखिए ये कैटायन बनेगा। मेरे भाई अंधा आदमी भी बता दे कौन सा कैटायन सबसे बड़े हैं, कौन सा कैटायन सबसे बढ़िया है? ये कैटायन बहुत बढ़िया है क्योंकि इसके अल्फा एच पाँच हैं और रेजोनेंस भी है। तो I think it's a very easy, मैं इसे उल्टा करके लिखूँगा, डबल, ये देखिए, और ये आया एच प्लस पहले, तो ये बॉन्ड इधर, ये इधर। तो आपको मैं बता दूँ ये हमारा है one two three four, clear. अब देखिए बेहतरीन चीज बनेगी, दिल खुश कर देगा ऐसी चीज बनेगी, ये प्लस। और मजेदार चीज क्या है कि इस कैटायन के आर एस से भी बिल्कुल सेम चीज बनेगी। ये देखिए इस कैटायन के आर एस से भी बिल्कुल सेम चीज बनेगी। अब मेरे भाई बी आर जोड़ दो, कहीं भी जोड़ दो, कहीं भी जोड़ दो, सेम आंसर। यही केसीपी है, यही टीसीपी है, सबका आंसर एक है। So these are the questions in which we are actually getting same KCP and same TCP. मतलब जो जल्दी बन रहा है वही मोस्ट स्टेबल बन रहा है। एंड आई थिंक, uh, फंडा बहुत क्लियर है। एक एल्कीन मिलेगी, I mean that would be at least diene, conjugated diene और triene, even more. So first we have to find out that out of those pi bonds कौन सी बॉन्ड सबसे पहले पोलराइज होगी। So we actually, uh, we actually have two methods for this. Either हम उसके हाइब्रिड को महसूस कर पाए, सिंस महसूस कर पाना और फील कर पाना आसान नहीं होता, तो मैं, uh, मतलब if you are, uh, if you are able to, uh, assume और फील इट्स हाइब्रिड, आपको अचानक आराम से पता चल जाएगा कि भैया यहाँ पर अटैक होगा। But if you are unable then opt this rough option. इसमें हम जाकर एक एक बॉन्ड को ऐसे घुमाएँगे कि हम मोस्ट स्टेबल कैटायन बना पाए, ठीक है। And as we get most stable cation, so, uh, we would, uh, know, uh, कि हमें पता चल जाएगा ये वाली बॉन्ड है जो पहले पोलराइज होगी, तो वहीं कहेंगे वन टू थ्री फोर ऐसा कर लेंगे और फिर बॉन्ड घुमाएँगे, उसी बॉन्ड से आंसर बना देंगे। Okay, so still we are having few questions like twenty six, twenty seven, twenty eight, twenty nine, thirty, uh, लेकिन इन क्वेश्चंस को हम डिस्कस करेंगे अगली क्लास में और हम आगे बढ़ेंगे, uh, ये उम्मीद के साथ कि आप ये सारे क्वेश्चन एक बार ट्राई करेंगे, ठीक है। तो मैं ये हटा देता हूँ, ये हटा रहा हूँ, मैं हटा रहा हूँ भाई, हटा रहा हूँ। थर्टी तक क्वेश्चन दिए मैंने। So can have few more questions in KCP TCP, कुछ और लिख लो, हाँ एक दो तीन क्वेश्चन और लिख लो। थर्टी वन क्वेश्चन लिख लो आप, double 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 and it is again H B R one equivalent, clear. Thirty two मैंने दिया H C triple C C H two C H two C H C H two and H B R one equivalent.
ठीक है, आ, और क्वेश्चन मैं आपको दूं, so can have also this question H B R one equivalent, ठीक है, like, uh, can use such kind of question, double double and P H here, ठीक है, 35 क्वेश्चन भी मैं दे देता हूं, एक और ले लो, ठीक है, ओके, सो बहुत इजी सेगमेंट है, तो आप बिल्कुल ये कर लीजिएगा, ठीक है, और आगे बढ़ते हैं। इसी के साथ we just finish KCP and TCP concept. ये है वही एच एक्स एडिशन, तो, आ, ये हमने पूरा यहाँ पर कर लिया है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, हम थोड़ा आगे बढ़ेंगे, ठीक है, और हम, आ, हम केस वन के एप्लीकेशन कर रहे हैं। केस वन के एप्लीकेशन, केस वन के एप्लीकेशन में क्या खासियत थी कि इसके इलेक्ट्रोफाइल पर प्लस होता था, लेकिन लोन पेयर नहीं होते थे, ठीक है। जैसे बी आर प्लस में प्लस भी होता है, लोन पेयर भी होता है, but in this case you would find कि केवल प्लस है, ठीक है। तो एक बहुत इंटरेस्टिंग सेगमेंट है, बहुत इंटरेस्टिंग सेगमेंट है, और ध्यान से पढ़ना पीछे वालों, ये आपके काम आएगा, हाँ आपके हाथ में एक हुनर आएगा इससे। अगर ये रिएक्शन सीख गए, हाँ, तो आपके हाथ में एक टैलेंट तो आ जाएगा। चलिए हम जो पढ़ने जा रहे हैं वो है एडिशन ऑफ, एडिशन ऑफ जल। अब हम एल्कीन पर जल ऐड करेंगे, एडिशन ऑफ जल H two O on alkene, सारे लोग देखेंगे एडिशन ऑफ जल ऑन एल्कीन, या फिर हम इसे बोल सकते हैं addition of H two O H plus. मेरे भाई ये अभी आप देखें बहुत आसान है, या मैं बोल सकता हूं एडिशन ऑफ एच प्लस जो है, एच प्लस वो H two S O four से आया है, और एच टू ओ जो है वो dilute, dilute H two S O four. या तो मैं इसे बोल सकता हूं addition of dilute H two S O four, या मैं बोल सकता हूं addition of H two O H plus, या मैं बोल सकता हूं H three O plus. Everything is same, सब है सेम सेम। इसका एक और नाम है, हम इसे बोल सकते हैं Hydration Of Alkene, Hydration Of Alkene. मेरे भाई कुछ भी नया आपको मैं यहां नहीं बता सकता, क्योंकि सब कुछ वही है जो हम अभी तक करके आए थे। अभी तक आपके पास एच एक्स होता था, एच बी आर, आप बॉन्ड घुमाते थे, एच प्लस अटैक कराते थे, फिर एक केटायन बनता था, उस पर बी आर अटैक करा देते थे। अब क्या करना है, फिर से बॉन्ड घूमेगी, उस पर एच प्लस अटैक कराओगे, केटायन बनेगा, उस पर अब वाटर अटैक कर जाएगा। अब कौन अटैक कर जाएगा, जल।
अभी H प्लस वाटर है, पहले H plus B R minus था। Everything is same, everything is same. पहले H प्लस के बाद बी आर माइनस था, अभी H प्लस के बाद वाटर है, इतना है बस। न्यूक्लियोफाइल बदला है, पहले बी आर माइनस कॉम्बिनेशन कर रहा था, अब वाटर कॉम्बिनेशन करेगा और खटाखट आंसर देगा आपको। आइए खटाखट आंसर ले लेते हैं मेरे भाई। ये रिएक्शन कुछ इस तरीके से, मार्कोनिकॉफ जिंदाबाद, इधर लगा लेना। ऑर्डिनरी केसेस में जहां जहां लगता है, वैसे आपको पता मार्कोनिकॉफ हर जगह नहीं लगता। ओके, सो मुद्दे की बात, ये है पहली reaction, C H two double bond C H two. अब एरो के ऊपर कुछ भी लिख कर आ सकता है, H प्लस एच टू ओ लिख कर आ सकता है, या फिर एच थ्री ओ प्लस लिख कर आ सकता है, या फिर महापुरुषों डाइल्यूट एच टू एस ओ फोर लिख कर आ सकता है। सही है? तो निहायत ही आसान कैटेगरी की रिएक्शन जो एक झटके में हो जाएगी। आओ झटके के लिए तैयार हो जाओ, ये मैकेनिज्म है और आपको पता है H प्लस ये एल्कीन है, क्लियर? या अगर आप एच टू एस ओ फोर सोच रहे हैं तो H two S O four क्या देगा आपको? H प्लस, H प्लस देगा, H प्लस देगा। ध्यान से देखना, बहुत मजेदार चीज बताऊंगा, दिल खुश हो जाएगा आपका। ये H प्लस देगा। याद आया मैंने एक कहानी सुनाई थी कि बड़ी सी फैमिली है, इतने सारे लोग रहते हैं, एक दिन में लड़ाई हो गई, इन सब में लड़ाई हो गई, एक H को लात मार के निकाल दिया। अब ये H क्या लेने निकला है? इलेक्ट्रॉन। इसने कसम खाई है मुझसे इलेक्ट्रॉन छीने गए हैं, मैं भी छीन लूंगा सबसे इलेक्ट्रॉन। ये आ गया एल्कीन के सामने, and you know that alkene is a nucleophile. Alkene तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी होती है इसके अंदर, न्यूक्लियोफाइल है ये। H प्लस जाते ही बोल देगा give me electron pair. Okay मेरे भाई, ये तो बहुत बार कर चुके हो, ऐसा घुमाना फिराना अटैक कराना ये आपके बाएं हाथ का काम है। बनने वाली चीज कार्बोकेटायन, मेरे भाई ये केटायन इस समय रीअरेंजमेंट नहीं कर सकता क्योंकि ये मोस्ट स्टेबल, लेकिन अगर इसके पास और स्टेबल होने का मौका होता तो ये बिल्कुल रीअरेंजमेंट करता, रिंग एक्सपेंशन होता, कॉन्ट्रैक्शन होता, हाइड्राइड शिफ्ट होनी होती वो होती, मिथाइल शिफ्ट होनी होती वो होती, इथाइल या फिनाइल शिफ्ट होनी होती तो वो होती। फिलहाल यानी कि रीअरेंजमेंट हो सकता है। आओ बच्चों मुझे बताओ, अब ये बन गया इलेक्ट्रोफाइल, अब ये बन गया इलेक्ट्रोफाइल और इसे चाहिए न्यूक्लियोफाइल। मेरे भाई सिस्टम में है जल, सिस्टम में है जल, और जल है तो जीवन है, वो है न्यूक्लियोफाइल। वो क्या है? न्यूक्लियोफाइल। ये, अ, ऑक्सीजन इस कार्बन को टॉप और बॉटम, याद आया क्या? प्लेनर चीजों पे अटैक हमेशा टॉप से भी होता है और बॉटम से भी होता है। ये सब तो बहुत पुरानी, कितनी बार कर लिया हमने।
तो ये टॉप बॉटम यहाँ पर देखो कोई फर्क नहीं पड़ रहा, ये तो ना सिंपल केस है। तो यहाँ पर अटैक टॉप बॉटम ही होगा, लेकिन दोनों से सेम आएगा। तो बनने वाली चीज को देखो, ध्यान से देखो, सारे देखो। अगर वाटर, याद रखना कई गधे क्या करते हैं, आ, वो आप ही की बात कर रहा हूं, टेंशन मत लेना, वाटर से OH माइनस निकाल लेते हैं, पहले ही वाटर से OH माइनस निकाल। अरे भाई वाटर नहीं टूटता, वाटर अपने आप नहीं टूटता H plus OH minus में। तो ऐसा नहीं पकड़ के खींच लिया, गर्दन मरोड़ दी, अलग हो गया, ऐसा नहीं, पूरा वाटर अटैक करेगा। ओ, ओ पर प्लस आ गया, ओ पर प्लस आ गया, अब इसका H बहुत ज्यादा एसिडिक है। वाटर का H acidic नहीं होता, वाटर का H acidic नहीं होता, इसका H बहुत ज्यादा एसिडिक है। तो अब सिस्टम में पड़ा हुआ सॉल्वेंट बोले या ये कंजुगेट पार्ट बोले, ये आकर इसका H plus छीन लेगा, यानी कि एक अलग स्टेप होता है, ये एक अलग स्टेप होता है, ये चुरा ले जाएगा इसके एक H को और बन जाएगी चीज क्या। देखा देखा आप अभी अभी ताजा ताजा आपने अल्कोहल बनाया है, एकदम ताजा फ्रेश अल्कोहल बनाया आपने, एकदम फ्रेश अल्कोहल बनाया भाई साहब। ये H two S O four देख लो, देख, शर्माने की कोई बात नहीं। तो आपके हाथ में एक हुनर आ गया, एक टैलेंट आ गया, आप अल्कोहल बनाना सीख गए। ऐसा टैलेंट होना चाहिए अपने पास। अगर आपके पास थोड़ा दिमाग है तो ये रिएक्शन आपको किसी की याद दिलाएगा। पीछे वाला यादों में खो गया, आ रहे उसकी याद की बात नहीं कर रहा हूं, किसी और ऑर्गेनिक रिएक्शन की याद दिलाएगा, किसी और ऑर्गेनिक रिएक्शन की याद दिलाएगा। आज आप कर रहे हो Hydration Of Alkene. याद करो एक दिन था जब आपके पास अल्कोहल हुआ करता था, याद करो अल्कोहल हुआ करता था इस चैप्टर के शुरुआत में अल्कोहल हुआ करता था, उस पर आप एच टू एस ओ फोर डालते थे, अल्कोहल होता था उस पर एच टू एस ओ फोर डालते थे, ये बनाते थे, फिर वाटर निकालते थे, केटायन बनाते थे, फिर अल्कीन बनाते थे। अरे तुम्ही ने तो किया था Dehydration Of Alcohol, अल्कोहल से जल निकालने का काम भी आपने किया था, और आज एल्कीन, तब अल्कोहल से जल निकाल के एल्कीन बनाया, आज एल्कीन लेकर उस पर जल डालकर अल्कोहल बनाया। हमने पहले पढ़ी हुई Dehydration Of Alcohol की मैकेनिज्म को आज रिवर्ट करके Hydration Of Alkene के नाम से आपके सामने पेश किया। और ये बिल्कुल सही है, क्योंकि जब आपने Dehydration Of Alcohol पढ़ा था तब भी आपको ये बात पता थी कि that reaction contains reversibility. Reaction में रिवर्सिबल नेचर होता है, मतलब इधर से उधर जा सकती है तो उधर से इधर भी आ सकती है, इधर से उधर जा सकती है, उधर से इधर भी आ सकती है। तो मेरे भाई ये रिवर्सिबल नेचर है, देख लें आप। और इसके लिए नोट में सारे पॉइंट्स वही हैं, मैं फिर आपको बता चुका हूं। केटायन में, इसमें, इस चैप्टर में जितन, जिस भी रिएक्शन में केटायन बन रहा है तो केटायन का बनना ही आरडीएस है। तो again if you are talking about this, तो यही है आरडीएस।
ये तो हम कर चुके हैं पिछली क्लास में, न्यूक्लियोफिलिसिटी केस वन में ही किया हुआ था, nucleophilicity Of Alkene, stability of cation, वो सारी चीजें हमने की हुई। Okay, so this is all about. अब मजेदार चीज जो है वो मैं यहाँ एक दो पॉइंट लिखना चाहता हूँ। देखिए क्या है वो एक दो पॉइंट है, मैं क्वेश्चन हटा देता हूँ। ये क्वेश्चन तो आपने लिख लिए होंगे मेरे भाई। मजेदार बात ये है कि कुछ पॉइंट मैं रिवाइज करा रहा हूं आपको। आप देख सकते हैं कार्बोकेटायन इंटरमीडिएट, चलो carbocation intermediate. Second point rearrangement, यहां नहीं हो रहा लेकिन रीअरेंजमेंट पॉसिबल है। किसमें पॉसिबल है? Hydration Of Alkene में रीअरेंजमेंट पॉसिबल है। Third point formation of carbocation RDS, मेरे भाई ये तो यूनिवर्सल ट्रुथ जैसा हो गया। Formation of cation is RDS, clear. And सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट देखो, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट देखो, ये एडिशन रिएक्शन है। अगर आपको याद हो डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल एलिमिनेशन था, उससे निकाल लेते एल्कीन बना रहे थे, आज एल्कीन पे जोड़ रहे हैं, ऐसे अल्कोहल बना रहे हैं। याद रखना that was elimination, but this is your addition reaction, addition reaction. Fifth point, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, रिवर्सिबल रिएक्शन, याद रखना। अब अगर आपको मैंने एक दिन बोला कि चलो अल्कोहल बनाओ और आपने ये मेथड लिया, आपने एल्कीन पर ये H plus डाला, ये किया वो किया और ये कहा सर ये अल्कोहल आ गया, तो आप ये समझ सकते हैं कि ये मेथड अल्कोहल बनाने के लिए बेस्ट मेथड नहीं हो सकता, क्योंकि यहां जो अल्कोहल बन रहा है वो एसिड की प्रेजेंस में, एच टू एस ओ फोर की प्रेजेंस में वापस डिहाइड्रेट भी हो सकता है। इसलिए this is, this method is actually not appropriate method for formation of alcohol. Alcohol बनाने के लिए ये बेस्ट मेथड या अप्रोप्रिएट मेथड नहीं माना जाता, reversible reaction. And next point लिखेंगे, not, uh, not a good method, not good method for preparation of alcohol, for preparation of alcohol. बोलो क्यों, बोलो बोलो क्यों? Because acidic medium also catalyze, also catalyzed dehydration of alcohol. वो अल्कोहल के डिहाइड्रेशन को भी प्रमोट कर देगा, तो जो अल्कोहल बना था वो बेचारा जल छोड़कर फिर से निकल लेगा कुछ पार्ट उसका। तो ये एक इशू है। तो अब आपके दिमाग में एक और बात आनी चाहिए, सर एक मेथड सिखाया अल्कोहल बनाने का, वो भी कायदे का नहीं सिखाया। अरे टेंशन क्यों ले रहे हो, ऑर्गेनिक खत्म होने तक कम से कम 20 तरीके, कम से कम 20 तरीके से अल्कोहल बनाना आएगा आपको।
कम बोल रहा हूं मैं, आएंगे 30-40 तरीके से अल्कोहल बनाना आएगा, एकदम रिलैक्स रहना, टेंशन नहीं लेना। Okay, so these are the points related to hydration of alkene. और आपको पता है इसमें कुछ भी नया नहीं है, बॉन्ड घुमाएंगे, एच प्लस अटैक कराएंगे, केटाइन अगर अरेंजमेंट कर रहा है तो कराएंगे, नहीं कर रहा तो सीधा वाटर अटैक कराएंगे, आंसर बनाएंगे और एंजॉय भी करेंगे। ठीक है, चलिए मैं क्वेश्चंस लिख देता हूँ। So these are the questions again for homework. Okay, so बहुत आसान है, सब पर है dilute H two S O four. I am writing few questions here. Okay, so मैं ये वाला पोर्शन हटाना पड़ेगा मुझे। बेटा प्रैक्टिस कर लो खूब, ये बहुत आसान आसान क्वेश्चन है। पहले भी बॉन्ड घुमा के केटाइन अरेंजमेंट कराने की प्रैक्टिस की हुई है आपने, फिर कर लो एक बार, कर लेना बेटा, ऐसा नहीं मस्ती, हाँ ठीक है लिख लिया देख लिया बस कर नहीं रहे। प्रॉपर नोट्स सब कुछ तमीज से। ये हम कर रहे हैं Hydration Of Alkene. Okay, और कोई टाइप बच रही है क्या? ये हो गया, एक मिनट इसे थोड़ा अच्छा बना दूं। बिल्कुल बातें नहीं कर। ओके चलिए, आ, अभी एक और बड़ा इंटरेस्टिंग सेगमेंट है यहाँ पे, मैं चाहूंगा आप सारे लोग देखें इसे, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आईआईटी में तो आना ही आना है, आप ही मान लीजिए पक्का आना है आईआईटी में, इसलिए इस इंपॉर्टेंट चीज को बार बार देखिए, बार बार देखो, हजार बार देखो। ये क्वेश्चन नंबर 15 देखने की चीज है, इसे इतना देखो कि आपके दिमाग में ये दिलो दिमाग पर छा जाए।
पीछे लगे रहा अपने दिलो दिमाग पे पहले से ही छाया हुआ है। अरे मेरे भाई, ये भी होना चाहिए दिलो दिमाग, ये आईआईटी में आपको अच्छा रिजल्ट लाएगा, ठीक है। क्या है, क्या ऐसा क्या खजाना छिपा है इधर, आओ सुनो समझो देखो सीखो, सब करना है इधर आओ। देखिए मेरे भाई, डबल पर हमने डाल दिया वाटर, डबल बॉन्ड पे वाटर डाल दिया, एच प्लस डाल दिया, अल्कोहल बना रहे बना रहे बना रहे। लेकिन यहाँ मामला कुछ अलग है, मामला है ये ट्रिपल बॉन्ड। देखना सारे, देखना सारे, देखना, ट्रिपल बॉन्ड, ट्रिपल बॉन्ड, क्या बोला मैंने, ट्रिपल बॉन्ड। चलो थोड़ा सा नीचे ले आते हैं इसे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को थोड़ा नीचे ले आते हैं। आप सारे लोग बोर्ड पर देखेंगे, 15 क्वेश्चन में मैंने दिया आपको R C triple bond C R, और यहाँ मिला आपको डाइल्यूट H two S O four, ठीक है, मिला आपको। और ये 16 क्वेश्चन, ये है R C triple bond C H, और यहाँ पर भी हमने ले लिया ये, और ये है सेवनटीन्थ क्वेश्चन। बहुत आराम से समझना, मजा आ जाएगा आपको। अब एक इतनी इंटरेस्टिंग बात है जो आपने अभी तक या तो सोची नहीं होगी और सोची होगी तो बहुत ध्यान दिया नहीं होगा। सुनिए जरा, जब हम किसी डबल बॉन्ड पर, जब हम किसी डबल बॉन्ड पे H plus अटैक कराते हैं, सारे लोग ध्यान से सुने, मैं यहाँ कंपेयर कर रहा हूं। अगर मैं किसी डबल बॉन्ड पे H plus अटैक कराऊं, जैसे यहाँ भी देखो H plus अटैक करेगा, तो आपसे अगर मैं पूछूँ H plus पहले किस पे अटैक करेगा, ट्रिपल बॉन्ड पे या डबल बॉन्ड? क्वेश्चन सुन लो सारे लोग, पूरी ऑर्गेनिक में ये वैलिड रहेगा, ये कहीं भी चेंज नहीं होगा, बिकॉज कॉन्सेप्ट इज कॉन्सेप्ट। और आईआईटी के लिए बहुत फेवरेट है ये। ये H plus ट्रिपल पे जल्दी अटैक करेगा या डबल पे? सोच समझ के दो जवाब, H plus ट्रिपल पे जल्दी अटैक करेगा या डबल पे? देखिए आपके दिमाग में कोई भी आंसर आ सकता है। लाइक, uh, आप ऐसे सोच रहे हो कि H plus को चाहिए इलेक्ट्रॉन, तो जहाँ है ज्यादा इलेक्ट्रॉन वो है ट्रिपल बॉन्ड, वहाँ है ट्रिपल बॉन्ड, ट्रिपल बॉन्ड में है ज्यादा इलेक्ट्रॉन, तो H plus को ट्रिपल बॉन्ड पे अटैक करना चाहिए जल्दी, ऐसा आप सोच सकते हैं। बट लॉजिक को समझने का प्रयास करें, ज्यादा इलेक्ट्रॉन होना इस बात की गारंटी नहीं है कि इलेक्ट्रॉन जल्दी मिलेंगे। समझना मेरी बात, इलेक्ट्रॉन जल्दी मिलेंगे इसकी गारंटी नहीं है। मैं आपको बताऊँ इसका आंसर है कि H plus सबसे पहले डबल पे अटैक करता है, क्योंकि डबल बॉन्ड की न्यूक्लियोफिलिसिटी ज्यादा है, इसका मतलब है डबल बॉन्ड इलेक्ट्रॉन जल्दी देता है।
ज्यादा होना इंपॉर्टेंट नहीं है, ज्यादा होना इलेक्ट्रॉन इंपॉर्टेंट नहीं है, जल्दी देना इंपॉर्टेंट है। अब आप कहोगे एक्सप्लेन करो, how can you prove double bond ज्यादा न्यूक्लियोफिलिक है? मेरे भाई मेरे पास दो तरीके हैं ये प्रूफ करने के। पहला सबसे ऑर्डिनरी मेथड, सबसे पहला ऑर्डिनरी मेथड, मुझे बताओ यहां कार्बन पर हाइब्रिडाइजेशन क्या है? sp2, यहां हाइब्रिडाइजेशन क्या है? sp। तो कहां एस ऑर्बिटल कैरेक्टर ज्यादा है? ऊपर वाले में एस ऑर्बिटल कैरेक्टर ज्यादा है। अगर ऊपर वाले में एस ऑर्बिटल कैरेक्टर ज्यादा है यानी कि उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है, मतलब वो इलेक्ट्रॉन देना नहीं चाहता। Okay, I think you, you, you are getting my point. Okay, so मैं इसे मेंशन कर देता हूं। एक्सप्लेनेशन पॉइंट नंबर वन। अरे एक्सेप्शन मत मान लेना गधे, एक्सप्लेनेशन है। एक्सप्लेनेशन, एक्सप्लेनेशन वन, आपने मान लिया वो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, बिल्कुल सही है, इसमें कोई दो राय नहीं है। दूसरा थोड़ा बढ़िया टेक्निकल वाला है, मैं यहां या आप लिख लेना SP is more electronegative, ये पूरा आप लिख लेना, मैंने तो बस ऐसा हिंट कर दिया है, ये पूरा आप लिख लेना दोस्त। एक्सप्लेनेशन टू, दोनों एक्सप्लेनेशन आपको लिखने हैं, दोनों एक्सप्लेनेशन आपको लिखने हैं, ठीक है, दोनों के दोनों आपको लिखने हैं। सुनो देखो, अबे मैं शूटिंग नहीं करने जा रहा हूं, समझो। डबल बॉन्ड, ये बीच में सिग्मा है और ये उसके पीजेड है, ठीक है, बीच में सिग्मा है, ये उसके पीजेड है। आ जाओ बताओ, ये डबल बॉन्ड है और ट्रिपल बॉन्ड में क्या होता है? पीजेड के साथ पीवाई भी होते हैं, पीजेड के साथ पीवाई भी होते हैं, होते हैं नहीं होते हैं? पीजेड के साथ पीवाई, ट्रिपल बॉन्ड में। डबल में ऐसा होता है, ट्रिपल में आपका वो भी आ जाएगा, आ जाएगा या नहीं आ जाएगा? ओके, अब मुझे बस इतना बता दो कि ट्रिपल बॉन्ड डबल बॉन्ड से लेंथ में छोटी होती है या बड़ी होती है? ट्रिपल बॉन्ड डबल बॉन्ड से लेंथ में छोटी होती है बड़ी होती है? हाँ, जवाब है छोटी होती है यार, ठीक है। तो मेरे भाई ये डबल था, ये डबल था, आप देखो ये ट्रिपल बनाऊंगा मैं, ये ट्रिपल बनाऊंगा, देखना जैसे ट्रिपल होगा बॉन्ड छोटी हो जाएगी, बॉन्ड छोटी हो जाएगी, बॉन्ड छोटी हो जाएगी, होगी या नहीं होगी? देखना, डबल से हुआ ट्रिपल, ये ट्रिपल है और ये डबल था, ये ट्रिपल है, ठीक है। क्या आप देख पा रहे हैं ट्रिपल बॉन्ड में ये पास आ गए हैं, ये पास आ गए हैं जो कि डबल बॉन्ड में दूर थे। ट्रिपल बॉन्ड में ये पास आ गए हैं, कौन है ये? पीजेड ऑर्बिटल। और मेरे भाई अगर ऑर्बिटल पास आ गए हैं इसका मतलब उसमें ओवरलैपिंग पहले से और अच्छी हो गई है, और अगर और अच्छी ओवरलैपिंग हो गई है तो यानी कि ट्रिपल बॉन्ड के पाई इलेक्ट्रॉन्स टाइटली पैक हैं, और टाइटली पैक होने की वजह से you can not use these tightly pack electron density easily. I think you get it. ये थोड़ा सा मैं यहां लिखूंगा, हम्म? मैं यहां थोड़ा सा लिखूंगा, ज्यादा नहीं लिखूंगा। ओके, Electron, actually कौन से electron, pi electron density, pi electron density in alkyne, alkyne is tightly pack, tightly pack, clear, hence less nucleophilic, less nucleophilic, nucleophilic. ये बड़ा मजेदार सेगमेंट है और ये पूरी ऑर्गेनिक में ये रहेगा, ऐसा नहीं है चेंज हो जाएगा कहीं। सो यू कैन इजीली फाइंड कि भैया ये कम न्यूक्लियोफिलिक है, कौन बोलो, ट्रिपल बॉन्ड। तो अब यही समस्या यहाँ देखने को मिलती है, सारे लोग आ जाओ, ये समस्या यहाँ देखने को मिलती है कि मेरे भाई डबल बॉन्ड पर तो इलेक्ट्रोफाइल खटाखट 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 अटैक कर लेते हैं, लेकिन ट्रिपल बॉन्ड में आती है दिक्कत, ट्रिपल बॉन्ड में आती है दिक्कत। ध्यान से सुन लो सारे भाई, ट्रिपल बॉन्ड में दिक्कत आती है, वाटर ऐड कराने गए, ट्रिपल बॉन्ड तैयार नहीं है क्योंकि ट्रिपल बॉन्ड की pi electron density tightly pack है। अब क्या करें, अब क्या करें भाई, ट्रिपल बॉन्ड की इलेक्ट्रॉन डेंसिटी टाइटली पैक है। तो मेरे भाई अगर हम इसके टाइटली पैक इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को लूज नहीं कर सकते तब तक इस पे एडिशन अच्छे रेट से नहीं होगा, तब तक इस पे एडिशन अच्छे रेट से नहीं होगा। क्लियर? इसलिए, इसलिए जब भी आप पूरी किसी भी बुक में, किसी भी बुक में ट्रिपल बॉन्ड पर रिएक्शन देखते हैं, किस पर, ट्रिपल बॉन्ड पर रिएक्शन देखते हैं, तो आप देखते हैं इस पे लिखा होता है H G S O four और नीचे होता है H two S O four. अरे ये दोनों ऊपर भी लिखे जा सकते हैं, बट कॉन्सेप्ट समझो। अरे H two S O four तो सब में ले ही रहे हो, dilute H two S O four तो सब में ले ही रहे हो, बट यहाँ ये H G S O four extra लिया जाता है। अब आप कहोगे करता क्या है ये H G S O four? मेरे भाई एच जी प्लस टू, सुनना, H G plus two triple bond की टाइटली पैक इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को, H G plus two triple bond की टाइटली पैक इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को पोलराइज करके लूज करता है। It actually loosens tightly pack electron density of triple bond and addition को सपोर्ट करता है। एडिशन एच जी प्लस टू के प्रेजेंस में बहुत जल्दी हो जाता है। आओ बच्चों तुम्हें बताएँ, मैं ट्वेल्थ के बारे में बता रहा हूँ, सारे लोग ध्यान से देखें, ट्वेल्थ के बारे में, ठीक है। आ, ये H C triple bond C H है, इस पे आप उसी तरीके से वाटर ऐड करा लें। मेरे भाई सो इजी, एक तरफ एच आएगा एक तरफ ओ एच आएगा, तो जब आप ये ऐड करा लेंगे तो आप ये देखेंगे कि आपको इनॉल मिला है, इनॉल, ये है इनॉल। और टॉटोमेरिज्म तो आपका बहुत खतरनाक है, सुना है मैंने, तो ये टॉटोमराइज हो जाएगा और आपको आंसर मिला एल्डिहाइड, आपको आंसर मिला एल्डिहाइड। क्या मिला आंसर? एल्डिहाइड। तो मेरे भाई ये देख लें, ओके।
बाकी ट्रिपल बॉन्ड में, बाकी ट्रिपल बॉन्ड में ये देखा गया है, दरअसल देखो ये ट्रिपल बॉन्ड में दोनों तरफ एच है, दोनों तरफ एच है, किसके किनारे पर एच है, इसलिए इसलिए बोलते हैं टर्मिनल एल्काइन। क्या बोलते हैं? टर्मिनल एल्काइन। टर्मिनल एल्काइन, ये एल्काइन किनारे पर पड़ा हुआ है, ये भी टर्मिनल एल्काइन है क्योंकि ये भी किनारे पर पड़ा हुआ है, ये भी किनारे पर पड़ा हुआ है, टर्मिनल एल्काइन, ये भी किनारे पर पड़ा हुआ है। ऊपर वाली नॉन टर्मिनल है, बीच में पड़ा हुआ है, देखो बीच में पड़ा हुआ है, non terminal alkyne. Clear? Non terminal alkyne में ऐसा माना जाता है कि भैया ये ग्रुप लगे हुए हैं आर, ये कुछ ना कुछ इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को लूज करते होंगे, ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी और देके वहाँ मौजूद इलेक्-, पहले से मौजूद इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को कुछ बढ़ाते होंगे, जिससे इलेक्ट्रोफाइल इस पर आ जाता होगा। मतलब मैं ये कह रहा हूँ कि नॉन टर्मिनल एल्काइन एक बार एच जी प्लस टू नहीं हो तो हाइड्रेशन शो कर देगा, लेकिन ये बेचारे टर्मिनल एल्काइन, इसके लिए H G plus two must है, चाहिए तो चाहिए, एच जी प्लस टू अपने को चाहिए तो चाहिए, एट एनी कॉस्ट, चाहिए तो चाहिए। समझ में आया? तो ले लिया हमने एच जी प्लस टू। आओ बच्चों तुम्हें बताएँ, देखिए यहाँ पर आप नॉन टर्मिनल में आप H G S O four, H two S O four लो, या केवल dilute H two S O four ले लो चलेगा, या केवल ये ले लो, लेकिन मैं यहाँ कह रहा हूँ यहाँ H G S O four, H two S O four ही लेना, ठीक है। और याद रखो H G S O four, H two S O four पूरी ऑर्गेनिक में केवल ट्रिपल बॉन्ड पर ही पढ़ोगे। That's why this reaction is most important, बहुत ज्यादा आईआईटी में हर साल आता है, हर साल। इसलिए मेरे भाई इस रिएक्शन का एक है नाम, और वो नाम आपके दिलो दिमाग पर छा जाना चाहिए। हाँ, कुछ भी छाया हो दिलो दिमाग पे, ये जरूर छाना चाहिए। इसका नाम है, इसका नाम है K U C H R O V. अब आप कहोगे क्या पढ़ने में आ रहा, कुचरोव, क्या है कुचरोव, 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 कुछ कुछ हो रहा है इधर, कुचरोव रिएक्शन, कुचरोव रिएक्शन, क्या ये कुचरोव रिएक्शन? हाँ, इसको ना भूलना, इसे भूलोगे तो दिक्कत हो जाएगी। तो ये है ट्रिपल बॉन्ड का हाइड्रेशन। अरे ये थोड़ा अरेंजमेंट करना पड़ा ट्रिपल बॉन्ड के हाइड्रेशन में, क्यों? टाइटली पैक इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, इसलिए अपने को थोड़ा यहाँ अरेंजमेंट करना पड़ गया। So it is all about hydration of alkene and we just finished it. I think कर लेंगे, आसान है। हम्म। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे।
एक अगला टॉपिक जो है वो बिल्कुल इसी से मिलता जुलता है और वो है addition of, addition of concentrate H two S O four. अभी हमने dilute H two S O four दिया था, अब हम कॉन्सेंट्रेट H two S O four देंगे। क्लियर? आइए एक क्वेश्चन मैं आपको पहले कराता हूं ताकि आपका दिल खुश हो जाए। पहला क्वेश्चन है C H two double bond C H two, और ये है, वहां डाइल्यूट था, ये कॉन्सेंट्रेटेड है H two S O four. Clear? हाँ सेम, सब कुछ सेम है दोस्त, तुम्हें कुछ नया नहीं पढ़ना है, हम तो प्रैक्टिस कर रहे हैं, हम तो एप्लीकेशन पार्ट कर रहे हैं, हमने बाकी सब पढ़ लिया है, देख लो। H two S O four क्या देगा आपको? बोलो यार, शर्माते क्यों? H plus H S O four minus. Alkene को पेश किया जाए, एल्कीन आ गई, लो क्या अटैक कराओगे? एच प्लस, ये बॉन्ड घूमी, ये इधर, अरे बॉन्ड घुमाना आ गया आपको, 500 बार तो बॉन्ड घुमा चुके हैं भाई। बनने वाली चीज, बनने वाली चीज देखो मगर बोर्ड पर, ये आ गया केटाइन। अब केटाइन बना है तो रीअरेंजमेंट के सारी पॉसिबिलिटीज यहां नहीं हो रहा, वो अलग बात है, लेकिन अगर हो सकता होता तो अरेंजमेंट होता। मेरे भाई डाइल्यूट एच टू एस ओ four के केस में जल था और यहां पर देखें जल नहीं है, यही है। क्लियर? ध्यान से सुनना, डाइल्यूट एच टू एस ओ four के केस में इसके साथ वाटर था। याद रखना, वाटर जब भी होता है, वाटर, तो वो बड़ी चालाकी से काम करता है। वो दूसरे न्यूक्लियोफाइल को, वाटर सिस्टम में मौजूद दूसरे न्यूक्लियोफाइल को घेर लेता, घेर लेता, एकदम घेर लेता, कहता जाने तुझे देंगे नहीं। तो फिर वो क्या करता है, दूसरे न्यूक्लियोफाइल को खुद घेर लेता है। अब वो हो गया सराउंडेड, सॉल्वेटेड, वो जा नहीं पाता और बाकी वाटर खटाखट अटैक कर जाते हैं। समझना, इसीलिए वाटर अगर कहीं भी मौजूद है तो बाकी न्यूक्लियोफाइल अटैक तो करेंगे, लेकिन वाटर के अटैक से आई हुई प्रोडक्ट मेजर होगी, वाटर के अटैक से आई हुई प्रोडक्ट मेजर होगी। तो जैसे यहां वाटर नहीं है, यहां वाटर नहीं है, आप देख सकते हैं ये कॉन्सेंट्रेटेड केस है, ये कॉन्सेंट्रेटेड केस है, तो यहां पर इसी न्यूक्लियोफाइल को मौका मिला है, यही अटैक करेगा टॉप बॉटम से, यही अटैक करेगा टॉप बॉटम से, और जवाब हो जाएगा C H two C H three O S O three H. इसे थोड़ा मैं और ओपन करके बना सकता हूं, O S double bond O double bond O H, ये है आपका addition of concentrate H two S O four, addition of concentrate H two S O four.
अब यहाँ एक दिक्कत जो आगे चलकर देखने को मिलेगी, आप महसूस कर सकते हैं, वो दिक्कत है कि H S O four minus size में बड़ा होता है, लार्ज इन साइज, मतलब भाई ये बड़ा वाला न्यूक्लियोफाइल है। बड़े वाले न्यूक्लियोफाइल, बड़े वाले न्यूक्लियोफाइल हल्के फुल्के वन डिग्री, वन डिग्री और कुछ केसेस में टू डिग्री केटायन पे तो अटैक कर लेंगे। ये बहुत बड़ा होता है, तो ये वन डिग्री और कुछ केसेस में टू डिग्री केटायन पे तो खटाक से अटैक कर लेंगे। लेकिन जब थ्री डिग्री केटायन आएगा तो बवाल हो जाएगा, क्योंकि थ्री डिग्री केटायन तीन तरफ से तो एल्काइल ग्रुप से घिरा हुआ है, यानी कि बड़े-बड़े ग्रुप उसे घेर के बैठे हैं, और ये बड़ा वाला उसके बीच में अटैक कर पाना थोड़ा सा लोचा है दोस्तों, लोचा है, कोई बात नहीं, लोचा अपन दूर कर लेंगे लोचे। आओ नोट में इस बात को हम लिखते हैं। First point, alkyl hydrogen sulphate है ये, एल्काइल हाइड्रोजन सल्फेट प्रोडक्ट आ रहा है, हाइड्रोजन सल्फेट ये इस product is product. Clear? Second point, second point को समझना। एल्कीन, अब एल्कीन पर बात करेंगे, alkene of type, alkene of type, ध्यान से देखें, ये एल्कीन जो हमने ली थी इसमें तो वन डिग्री केटायन ही बनेगा, R C H double bond C H two, इसमें भी देखें तो ये ऐसे बॉन्ड घूमेगी, टू डिग्री केटायन बनेगा। और देखा गया है R C H C H R, इसमें भी टू डिग्री केटायन बनेगा। Usually so, usually so addition, जैसा कि यहां हुआ है, usually so addition and R O, ये पूरा आर मान लिया मैंने, R O S O three H is obtained as a answer, is obtained as a product. Clear? लेकिन प्रॉब्लम कब आएगी दोस्त, प्रॉब्लम समझना, अगर एल्कीन की टाइप, एल्कीन ऑफ टाइप, ध्यान से देखें, अगर एल्कीन की टाइप ऐसी हो गई तो मेरे भाई ये बॉन्ड कैसे घूमेगी, ये बॉन्ड ऐसे घूमेगी, यहां प्लस आएगा, थ्री डिग्री, थ्री डिग्री पर ये कैसे अटैक करेगा, ये तो बहुत बड़ा वाला है, ये बड़ा वाला है और ये हिंडर्ड केटायन बनेगा। तो मेरे भाई ऐसे केसेस में केटायन तो बनता है लेकिन उस पर H S O four minus attack नहीं कर पाता। फिर आप कहोगे उस केटायन को कोई तो इलेक्ट्रॉन देगा, H S O four minus नहीं दे पा रहा है तो और कौन इलेक्ट्रॉन देगा। मजेदार चीज है, उस समय जो कुछ एल्कीन बची होती है वो एल्कीन ही आकर इस केटायन को इलेक्ट्रॉन देती है, और ये देखा जाता है कि डाइमराइजेशन हो जाता है, क्योंकि तुमने केटायन भी एल्कीन से बनाया और उस केटायन पर एल्कीन ने ही अटैक किया, तो dimerization, alkene of type this, dimerization Dimerization takes place, dimerization takes place. Okay, so this is all about, बस यही ध्यान देना है आपको, डायमराइजेशन टेक्स प्लेस। तो मैं कुछ क्वेश्चंस दे देता हूं आपको। पहला क्वेश्चन ये, दूसरा, यहां तो एडिशन कराओगे चुपचाप, यहां तो कोई दिक्कत नहीं है मित्र, एडिशन कराना है आपको, ठीक है। अब समझ लो मामले को यार, आसान है। और करें क्या, एक P H C H double bond C H two, यहां भी एडिशन करा लेना, लेकिन जैसे ये लोगे, इसकी मैकेनिज्म लिखना मजेदार है, इसकी मैकेनिज्म लिखना मजेदार है। यहाँ क्या होगा, डाइमराइजेशन, क्या हो जाएगा, डाइमराइजेशन। एक क्वेश्चन और दूंगा, दिल खुश हो जाएगा आपका। आ, पांचवा क्वेश्चन, दो मोल आपको साइक्लोहेक्सीन दी है, यहां सब कुछ मैं दे दूंगा आपको, दो मोल साइक्लोहेक्सीन, इस पे डाला concentrate H two S O four. Since हमें यहां कुछ नहीं करना, हमें प्रोडक्ट दिया गया है, हमें प्रोडक्ट दिया गया है, क्लियर, हमें प्रोडक्ट दिया गया है, इसलिए हमें अपनी अकल नहीं चलानी है, हमें प्रपोज करना है मैकेनिज्म, ये बना कैसे, हमें बस इतना बताना है ये बना कैसे, केवल इतना बताना है ये बना कैसे। तो आई होप कर लेंगे आप, बना लेंगे आप, ये कैसे बना है। मैं आप सबको फिर से रिक्वेस्ट करूंगा, एडवाइस करूंगा कि ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। आ, हर चैप्टर में आप देखेंगे ये सारी चीजें ऐसी लग रही होंगी। सो, अगर आपको सब समझ में आ रहा है तो बहुत अच्छी बात है, थ्योरी को रिवाइज करके होमवर्क पूरा रखें। थोड़ा कम समझ में आ रहा है तो रिवीजन बहुत ध्यान से करें, और कम समझ में आ रहा है तो प्लीज़ अपने डाउट पूछें, जो आपके रिस्पेक्टिव डाउट ग्रुप्स हैं उनमें पूछें। और एक चीज़ और, वंस यू फाइंड आउट कि आपको थ्योरी में डाउट है तो प्लीज थ्योरी का डाउट पूछें ग्रुप पर भी, rather than asking, uh, homework doubt. आप क्या सीधे सीधे क्वेश्चन पूछते हैं। अब if you don't know method और concept you can not relate it. Sir तो बता ही देंगे यार, सर तो आंसर बता देंगे, अ, तरीका, बट आपको पहले ये बोलना पड़ेगा, आपको बताना पड़ेगा कि ये चीज मेरे को नहीं आई, मेरे को समझा दो। तो जब आप इस तरीके से पूछेंगे तो चीजें थोड़ी सी इंप्रूव होंगी। तो आज के लिए इतना ही। Take care, all the best, स्वस्थ रहें।